इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, यूक्रेन पर रूस के हमले पर एक अहम बैठक हुई है, क्योंकि आज युद्ध का तीसरा दिन है और NATO की तरफ से यह अहम बैठक हुई है जिसमें ये कहा गया है कि वो लगातार यूक्रेन को अपना समर्थन देता रहेगा। तो देखिए, हम आपको बताएंगे ग्राफिक्स के जरिए भी जो ये बैठक हुई है इसके बारे में। और ये भी कहा गया है NATO की तरफ से कि यूक्रेन से रूस अपनी सेना को तत्काल वापस लेकर के आए। ये बैठक ऐसे समय पर हुई है जब रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि यूक्रेन सरेंडर कर दिया। अब देखिए, कूटनीति में कौन किस पर भारी है ये भी हम आपको बता रहे हैं। पुतिन ने पश्चिमी देशों को ताकत दिखाई है। पश्चिमी देश जो लगातार पुतिन का विरोध कर रहे हैं, ज़ेलेंस्की NATO पर भरोसा भारी पड़ा है और देखिए यहां पर कोई भी देश अभी समर्थन नहीं कर रहा है। जो बाइडेन जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति है और अमेरिका की दुनिया में साख गिर चुकी है क्योंकि अमेरिका सुपर पावर है। अमेरिका कह रहा है कि वो अपनी सेना वहां पर नहीं भेजेगा, लेकिन विरोध कर रहा है। दुनिया में रूस की हैसियत बड़ी है जिस तरीके से रूस ने यूक्रेन पर आक्रमण किया है। ज़ेलेंस्की की अगर हम बात करें तो यूक्रेन को चौतरफा नुकसान हुआ है। हमने राजधानी कीव में देखा किस तरीके से धमाके हुए हैं, घरों में आग लग गई है, तो बहुत ज्यादा पीछे चला गया है यूक्रेन। बाइडेन की अगर हम बात करें, कूटनीतिक मोर्चे पर हार मिली है। तो जो बाइडेन जो लगातार यहां पर साथ तो दे रहे थे ज़ेलेंस्की का, लेकिन जब अभी जरूरत पड़ी है तो वो पीछे हट गए हैं। और ऐसे में ज़ेलेंस्की ने अब से कुछ देर पहले कहा है कि यू एस उनको हथियार दे। पुतिन की अगर हम बात करें तो देखिए, आर्थिक पाबंदी से भारी नुकसान पहुंचा है, क्योंकि ये अब कोशिश है कि आर्थिक मोर्चे पर रूस को चोट पहुंचाई जा सके। यूक्रेन का भविष्य अधर में है जिस तरीके से वहां पर युद्ध हो रहा है और कई शहर इस वक्त यूक्रेन में आग की जद में है, वहां पर एक के बाद एक धमाके हो रहे हैं।